आज मैं आपके सामने मैंस का एक कुश्चन लेकर आई ही, कुश्चन क्या बुला, find the value of x and y और यहाँ नीचे कुश्चन दिया हुआ है, x minus y equal to 95 और यहाँ नीचे दिया है, root x plus root y equal to 19 ठीक है, तो चलिए इस कुश्चन को हम solve करते हैं, page हम उपर करते हैं, तो यहाँ पर यह हम root x into root x लिख सकते हैं कि नीचे, क्योंकि root x into root x क्या होता है, x के बराबर होता है, और क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर root x, root x दो बार आ रहा है, तो इसको हम root x का whole square लिख सकते हैं कि नीचे, तो यहाँ पर x की जगा हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर यह जो x है, इसके जगा हम यह root x का whole x, root x का whole square लेकेंगे, ठीके, फिर क्या हम minus, minus लगाईए, उसी तरीके से यहाँ y को भी हम क्या लिख सकते हैं, root y का whole square, ठीके, यहाँ पर मैं लिख दू, y को क्या लिख सकते हैं, root y का whole square, ठीके, यह हो गया, equal to, यह क्या है, हमारा 95 है, ठीके, यह हो गया, अच्छा, इसको यहाँ पर देखिए इस root x को आप a समझे और root y को आप b समझे तो यह बिल्कुल आपका a square minus b square के format में जिसका के formula बनता है a minus b bracket में a plus b ठीक है तो यहाँ मैंने समझाने के लिए root x को क्या माना है a माना है और root y को मैंने b माना ठीक है तो यहाँ पर आपका formula कौन सा यहाँ पर root x का whole square minus root y का whole square इसको घृडशी के बना है यहाँ पर हमने a को क्या माना है root x को माना है आप यहां देख सकते हैं, यहां question में already root x plus root y की वालू क्या दीव हुई है, 19 दीव हुई, कितनी दीव हुई है, 19 तो यह दखिए क्या है, root x minus root y, ठीक है, यहां पर into है, into लगाईए, page उपर कीजिए, ठीक है, तो यहां पर इसके जगा हम क्या लिखेंगे, root x plus root y की जगा हम यह 19 लिखेंगे, ठीक है, इसके जगा हम क्या लिखेंगे, 19 equal to 95, यह आपको समझ में आया, page उपर करते हैं, हम यहां पर, तो हमारे पास यह क्या हो जागा, root x minus root y की वालू क्या मिलेगे, root x minus root y की वालू क्या मिलेगी, 95 और यह 19 इधर सिफ्ट कर देंगे, तो इसके डिव root x minus root y equal to 5, और question में हमारा क्या दिया वाथा, equation, root x plus root y, जो था, यह 19 के बराबर दिया वाथा, दिया वाथा, तो हमारे पास एक यह equation आया, एक यह equation अभी हम जो लेकर आया, यह आया, ठीक है, और एक यह दूसरा equation था, जो question में already दिया वाथा, ठीक है, तो page उपर करते हैं, यह हमारा दो equation है, मैं यहाँ पर लिखते हूँ, यह क्या है, root x minus root y equal to 5, और यह दिया है, root, इसके नीचे लिखे, root x plus root y equal to 19, ठीक है, तो हम इन दोनों equation को add करेंगे, क्या करेंगे, इसको add करेंगे, तो यह cancel, और यह root x plus root x क्या हो जागा, 2 root x हो जाएगा, equal to 19 plus 5, यह हमारा क्या हो जागा, 24 हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, हमारे पास root x की value क्या आएगी, यह 2 इसके साथ into में है, इधर चला जाएगा, तो 24 upon 2 हो जाएगा, तो यहां से कटके क्या आया, 12 आया, तो हमारे पास root x की value क्या आई, हमारे पास root x की value आई है, 12, ठीक है, तो हम क्या कर स्क्वारीं करेंगे, स्क्वारीं बोज साइड, thereby root x स्क्वारीं संद्ध है, אבל 12 स्क्वारीं करेंगे, newly나 x, x स्वारीं मेखी रूट x candidate square रहाता, 12 मेखी to the 2014 successful рूट x at the x candidate and the 12 company square is 144, and we get x's value päinगे रूट x Let's total value y, रूट x के रूट x वारीं महीए, आप 3rd और इसको equation मानिए 4th तो हम यह root x is equal to 12 जो है हम 4th equation में रखेंगे तो put the value of root x है यहाँ पर मैं लिखती हूँ put the value of put the value of root x in equation 4th in equation 4th equation 4th हमारी क्या है equation 4th है कि यह हमारी root x plus root y is equal to 9 10 ठीक है तो मैं इसमें रखती हूँ तो हमें root y की value मिल जागी फिर हम squaring कर देंगे तो 4th equation क्या है root x plus root y equal to 9 10 है और root x की value कितनी आई थी? root x की value हमारे पास 12 आई थी तो यहाँ पर 12 लग यह plus root y equal to 19 है यहाँ पर यह क्या था? 19 था हमारा यह लिख दिया हमने तो root y की value क्या होगी? 19 और यह plus 12 इधर shift कर देंगे आर्चे side में तो minus 12 हो जागा तो यह 7 हो गया तो हमारे पास root y की value कितनी आई? हमारे पास root y की value 7 आई अब हम क्या करेंगे? squiring कर देंगे तो हमें y की value क्या मिली? 7 का square क्या है? 49 तो देखिए x की value हमारे पास i 144 और y की value i 49 तो यह हमारा answer आया है ठीक है हम चाहे तो check कर की भी देख सकता है तो चलिए check कर के देखते है तो हम किसमें रखेंगे? देखिए हमारा question यह था न हमारे यह question था हमारे पास x की value कितनी आई है? x की value आई है 144 और y की value आई है 49 तो check करते है चख करेंगे तो हम इसमें रखेंगे x minus y is equal to 95 यहां पे रखते हैं क्या है x minus y equal to 95 है क्या है 95 है तो चख करते हैं यह हमारा lhs है यह हमारा lhs है lhs क्या है x minus y तो x की वैलू कितनी आई है 144 44 माइनस Y की वैलु कितनी है यह 49 तो माइनस करेंगे तो क्या आएगा आपका 95 आएगा जो की RHS के बराबर है तो हमारा यहां LHS RHS दोनों चेक हो गया है तो हमारा यह जो आंसर आया है यह बिल्कुल सही आया है तो उमीद है आपको यह कुशन अच्छे समझ में आ गया